हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं Zeenat और Zeenat in the kitchen में आप सबका मोस्ट welcome. तो चलिए फ्रेंड्स, आज बनाते हैं मेथी मटर मलाई की रेसिपी कश्मीरी ग्रेवी के साथ। तो ये देखिए ग्रेवी आप देख सकते हैं कितनी डिलीशियस बनी है। chapati या paratha या नान के साथ ये बहुत ही मज़े की लगेगी। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना देख लेते हैं। तो, तो सबसे पहले ग्रेवी के लिए प्याज और मसालों को बॉईल कर लेते हैं। तो यानी कि दो ग्लास जितना पानी डाला है मैंने। अब इसमें रफली चॉप किए हुए दो मीडियम साइज़ के प्याज डालेंगे और तीन हरी मिर्चें भी डालेंगे। इस methi ki sabji के बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं फ्रेंड्स, जैसे कि हार्ट पेशेंट्स और डायबिटिक पेशेंट्स के लिए भी ये बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो यहाँ देखिए दस से बारह काजू और ये दो चम्मच तरबूजे के बीज और एक चम्मच सौंफ। सौंफ को मैंने भून कर लिया है। तो इसमें हम सिर्फ काजू और तरबूजे के बीज ही डालेंगे, सौंफ को हम बाद में डालेंगे। तो इन सारी चीज़ों को पानी में अच्छे से थोड़ा सा बॉईल कर लेते हैं। अब इन मसालों को चार से पाँच मिनट के लिए बॉईल कर लेते हैं, फिर पानी से अलग करके ठंडा कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए कढ़ाई रखी है मैंने गैस पर और इसमें डालेंगे दो चम्मच तेल। दो लहसुन की डलियों को मैंने ऐसे कद्दूकस कर लिया है, तो इसे भी डाल लेते हैं। इसमें थोड़ा सा ज़्यादा ही डालिएगा लहसुन, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा सब्ज़ी में। लहसुन को हल्का सा भून लेते हैं। गैस की फ्लेम लो ही रखें। तो फिर एक चम्मच ज़ीरा डालेंगे इसमें। ये देखिए फ्रेंड्स, methi ki sabji को मैंने अच्छे से धोकर बारीक कट कर ली है, इसे इसमें डाल लेते हैं। और ये मैंने एक चूड़ी मेथी की ली है। तो ये देखिए ये आपको अब ज़्यादा लग रही है, लेकिन ये पकते पकते इसे आधी हो जाएगी। तो इसे लहसुन के साथ अच्छे से मिक्स करके इसे नरम होने तक थोड़ा सा तेल में और लहसुन में भून लेते हैं। गैस की लो फ्लेम पर जितना हम मेथी को तेल के साथ भूनेंगे उतनी ही ये सब्ज़ी टेस्टी बनेगी और कड़वी नहीं लगेगी। तो आप देख सकते हैं मेथी में से पानी छूट रहा है और इस पानी को सुखा लेते हैं और फिर तेल में भून लेते हैं। तो मेथी को थोड़ा सा भुनने में टाइम लगता है, लेकिन जैसे जैसे हम लहसुन के साथ तेल में इसे भूनेंगे ये बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो देखिए गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो है। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। जो हमने पहले तेल डाला था वो सूख चुका है, तो थोड़ा सा इसमें और तेल डालेंगे और दो मिनट के लिए और भूनेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये अच्छे से भून चुकी है, इसे अब रख लेते हैं साइड में। तो ग्रेवी के लिए पेस्ट बना लेते हैं, जो हमने मसाला उबाल कर ठंडा किया था उसे जार में डाल लेते हैं और अच्छे से बारीक पेस्ट बना लेते हैं। तो पेस्ट भी मैंने बनाकर रख लिया है और एक कढ़ाई गर्म कर ली है मैंने। इसमें डालेंगे डेढ़ चम्मच तेल और फिर डालेंगे इसी में एक चम्मच बटर। बटर की जगह आप चाहे तो घी भी डाल सकते हैं एक चम्मच। और ये धनिया पाउडर एक चम्मच। तो मसाले डालते समय देखिए गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो कर लीजिएगा और ये गरम मसाला पाउडर आधा चम्मच डालेंगे। और इसी में आधा चम्मच जितना कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी डाल लेते हैं, बस थोड़ा सा डालिएगा। तो इन्हें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालते ही हम डालेंगे इसमें पेस्ट। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जार में थोड़ा सा पानी डालकर उसमें डाल लेते हैं। जितनी आपको ग्रेवी रखनी है उस हिसाब से आप पानी डाल लीजिएगा इसमें। ठंडी के मौसम में हरी हरी सब्जियां बहुत ही फ्रेश मिलती हैं फ्रेंड्स, तो इस methi ki sabji को आप इस तरह ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। जिन्हें वेट लॉस करना है वो भी अपने डाइट में इसे ज़रूर यूज़ करते हैं। अब पानी डाल लेने के बाद एक बार अच्छे से मिक्स करके इसे ढककर ग्रेवी के साथ मसालों को थोड़ा सा पकने देते हैं। अब दो से तीन मिनट बाद चेक करते हैं। तो ये देखिए बहुत अच्छी तरीके से ये ग्रेवी पक रही है। अब इसमें डालते हैं नमक, अपने टेस्ट के हिसाब से डालेंगे और ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और इसके बाद देखिए मैंने यहाँ चार टेबलस्पून जितनी दही ली है। इसे अच्छे से मैंने चम्मच से फेंट लिया है और इसमें गैस की फ्लेम स्लो ही रखें दही डालते समय और धीरे धीरे करके दही को ग्रेवी में मिक्स करेंगे। ये देखिए अच्छे से दही ग्रेवी में मिक्स हो चुकी है। तो इसे ढककर दो मिनट के लिए पकने देते हैं। तो दो मिनट हो चुके हैं, देख लेते हैं। ये देखिए पकते पकते ग्रेवी गाढ़ी हो रही है। अब इसमें डालते हैं आधा कप जितने मटर। इसे मैंने अच्छे से धोकर रखा था, इसे डाल लेते हैं। ये ग्रेवी बहुत ही टेस्टी बनती है फ्रेंड्स, एक बार आप ज़रूर इसे ट्राई करके देखिएगा। तो मटर डालने के बाद देखिए जो हमने मेथी को भून कर रखा था उसे डाल लेते हैं। देखिए कलर कितना खूबसूरत लग रहा है ग्रेवी और मेथी का। तो इसे भी ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और मटर पकने तक इसे ढककर पकने देते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मटर अच्छे से पक चुकी है और मेथी भी अच्छे से पक चुकी है। तो बस इसमें आप डालते हैं फ्रेश क्रीम एक चम्मच। ज़रूरी नहीं है कि आप मार्केट से ही फ्रेश क्रीम खरीद कर लाएं, दूध पर जमी हुई मलाई को भी इसमें आप डाल सकते हैं। तो मेथी मटर मलाई KASHMIRI STYLE में बिल्कुल बनकर तैयार है। आपको कैसी लग रही है ग्रेवी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। तो चलिए मिलते हैं ऐसी ही मज़ेदार रेसिपी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.